दोस्तों, अगर आप गाड़ी सीखते समय पाँच पाँच नहीं छः ऐसी गलती करते हैं तो आप गाड़ी चलाना कभी भी नहीं सीख पाएंगे। दोस्तों, मैं आपको एक एक करके सारी गलतियां बताऊंगा जो आप गाड़ी सीखते समय करते हैं, जिसके कारण आप गाड़ी चलाना जल्दी नहीं सीख पाते हैं। आपको एक साल भी लग जाएगा लेकिन आप गाड़ी अच्छे से नहीं चला पाएंगे। देखिए दोस्तों, एक एक करके मैं बताऊंगा, आप ध्यान से सुनिएगा। लेकिन हाँ, एक ऐसी गलती है जो कि बहुत ड्राइवर भाई करते हैं, जिसके कारण उनको गाड़ी सीखने में छः महीना एक साल लग जाता है। तो दोस्तों, वीडियो को ध्यान से पूरा कंप्लीट देखिए। अगर आप मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो वीडियो को दोस्तों लाइक कर देना। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं और आप मेरे चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए दोस्तों, जानते हैं कौन सी वो पाँच मतलब छः गलतियां हैं जो आपको गाड़ी सीखने से रोकती है। दोस्तों नंबर एक, नंबर एक पे आता है, गाड़ी चलाते समय आप अपने गियर को जब चेंज करते हैं तो आपको गियर की तरफ नहीं देखना है। अगर आप गाड़ी के गियर की तरफ देखते हैं और गियर चेंज करते हैं तो आप गाड़ी चलाना जल्दी नहीं सीख पाएंगे और आपको काफ़ी वक्त लग जाएगा। दूसरा, दूसरा गलती यह है कि आप गाड़ी चलाते समय अगर आपको ब्रेक लगाना है या क्लच को प्रेस करना है तो आप गाड़ी के क्लच की तरफ कभी भी ना देखें। अगर आप गाड़ी का क्लच देख करके क्लच दबाते हैं या ब्रेक दबाते हैं तो दोस्तों आप गाड़ी जल्दी नहीं सीख पाएंगे और आपको काफ़ी टाइम लग जाएगा गाड़ी सीखने में। दोस्तों अब बात करते हैं गाड़ी चलाते समय जो आप तीसरी गलती करते हैं। तीसरी गलती यह है कि जब आप गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी का स्टीयरिंग एकदम टाइट पकड़ते हैं। देखिए, जब आप टाइट पकड़ेंगे तो आप अच्छे से गाड़ी नहीं चला पाएंगे, क्योंकि दोस्तों देखिए आपके गाड़ी का कंट्रोलिंग स्टीयरिंग से होता है। अगर आप टाइट पकड़ेंगे तो आपसे गाड़ी कंट्रोल जल्दी नहीं होगा और आप समझ ही नहीं पाएंगे कि मैं क्या गलती कर रहा हूँ। तो दोस्तों आप गाड़ी चलाते समय स्टीयरिंग को एकदम हल्के हाथों से पकड़ें, क्योंकि गाड़ी चलती है तो अपने आप कंट्रोल में रहती है, बस आपको स्टीयरिंग से उसको डायरेक्शन देना होता है। अब बात करते हैं चौथी गलती। चौथी गलती दोस्तों ये है कि जब आप गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी चलाते समय आपका पूरा का पूरा ध्यान एकदम सामने की तरफ ही रहता है। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपको देखिए किसी और गाड़ी का जजमेंट नहीं मिलता है और आप गाड़ी चलाते समय हमेशा डर के गाड़ी चलाएंगे, आपका डर कभी भी बाहर नहीं निकलेगा। देखिए, जब आप सामने देखेंगे तो आपके साइड से जो भी गाड़ी आती है, जैसे कि बाइक वाले या कार वाले, कोई भी अगर आपके साइड से आते हैं तो आप डर जाते हैं और आपके अंदर वो डर बैठा ही रह जाता है कि गाड़ी चलाऊंगा तो कहीं साइड से कोई आकर मेरे गाड़ी में टच ना कर दे। तो दोस्तों गाड़ी चलाते समय आपको एकदम सामने की तरफ नहीं देखना है। आप जब देखते हैं सामने की तरफ तो आपको हल्के नज़र से चारों तरफ देखना है, जैसे ओ आर वी एम में हो गया, I R V M में हो गया। और दोस्तों गाड़ी चलाते समय आपको इधर उधर भी देखना है, हाँ उस हिसाब से देखना है। आपके सामने जो गाड़ी चलती है उसकी दूरी आपको देख लेना है, फिर उसके हिसाब से आपको साइड में भी हल्के नज़र से देखते रहना है। तो आपके अंदर से डर बहुत जल्दी निकलेगा और आप अच्छे से गाड़ी चला पाएंगे। क्योंकि दोस्तों साइड से जो गाड़ियाँ आती हैं आप उन पर भी नज़र रखेंगे और सामने जो चल रही है उन पर भी नज़र रखेंगे और पीछे से जो गाड़ी आ रही है उन पर भी आपका नज़र है, तो आपके अंदर से धीरे धीरे डर निकल जाएगा और आप अच्छे से गाड़ी चला पाएंगे।
तो चलिए अब बात करते हैं पांचवा गलती। पांचवा गलती यह है कि जब आप गाड़ी चलाते हैं तो गाड़ी chalate Samay आपका ध्यान पूरा सामने की तरफ होना चाहिए। आपके साइड में कितना ही अच्छा क्यों ना चीज़ दिख जाए, कितना अच्छा दुकान हो या कोई सर्कस चल रहा है या कोई ऐसी चीज़ चल रहा है जो कि आपको देखने की इच्छा हो रही है, तो आप कभी भी उस चीज़ की तरफ एकदम पूरा पूरा फोकस करके ना देखें। चाहे लेफ्ट में या राइट में कोई भी चीज़ आपको ऐसी दिख जाती है जो आपको देखने का मन कर रहा है तो आप उसको ना देखें, सिर्फ गाड़ी पर ध्यान दें और गाड़ी चलाएं। दोस्तों हल्के नज़र से लोग देखते हैं, जैसे कि मानो मैं गाड़ी सीख रहा हूँ, चला रहा हूँ, तो आपको दिख गया तो देख लिया, फिर आपने अपनी नज़र सामने कर लिया। आपको पूरा पूरा फोकस करके उसी सामान की तरफ, मतलब उसी चीज़ की तरफ नहीं देखना है जिससे आपका ध्यान बढ़ जाए और आप अपने गाड़ी पर ध्यान ना दे पाएँ। दोस्तों अब बात करते हैं लास्ट और छठवां गलती। छठवां गलती दोस्तों वो है कि जब आप गाड़ी चलाना सीखते हैं तो आपको जो ड्राइवर सिखाता है साइड में बैठकर, आप पूरा का पूरा काम उसको ही दे देते हैं। आप सिर्फ एक पुतले की तरह गाड़ी चलाते हैं, इस तरह बैठ जाते हैं। आप ना तो steering control करते हैं, ना ही ब्रेक लगाते हैं टाइम पर, ना ही क्लच दबाते हैं टाइम पर, ना ही गाड़ी में रेस देते हैं टाइम पर, ना ही टाइम पर गियर चेंज करते हैं। आप पूरा पूरा काम उसको दे देते हैं। आप सिर्फ एक पुतले की तरह बैठ जाते हैं, जो भी करना है वही ड्राइवर करेगा, मैं कुछ नहीं करूँगा। अगर आप इस तरह से ड्राइविंग सीखते हैं तो आप पूरी जीवन में कभी भी गाड़ी नहीं चला पाएंगे, ये मेरा गारंटी है। देखिए जब वो ड्राइवर आपको सिखा रहा है तो दोस्तों आपको सिर्फ उसको एक सहारा के लिए रखना है, पूरा कंट्रोलिंग आपको खुद करना है। जब आप इस तरह से गाड़ी चलाएंगे तो आप दो दिन के अंदर गाड़ी कंट्रोल करना जान जाएंगे। अगर आप सारा का सारा कंट्रोलिंग अपने हाथ में रखते हैं, सिर्फ साइड में जो ड्राइवर बैठा है उसको आप सहारे के लिए रखते हैं कि हाँ कभी मेरे से कंट्रोल नहीं हुआ तो वो ड्राइवर कंट्रोल कर लेगा, हैंड ब्रेक लगा देगा, स्टीयरिंग पकड़ के वो साइड से घुमा सकता है। तो दोस्तों सिर्फ उसको सहारे के लिए आप यूज करें, न कि पूरा पूरा कंट्रोलिंग उसको दे दें, सिर्फ आप पुतले की तरफ बैठे रहें। अगर आप इस तरह से गाड़ी चलाएंगे दोस्तों तो आप गाड़ी चलाना कभी भी नहीं सीख पाएंगे। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक और शेयर कर देना। अगर आपका कोई सवाल है दोस्तों तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना, मैं पूरा कोशिश करूंगा कि आपके सवाल का जवाब दे सकूं। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में किसी और जानकारी के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय महाराष्ट्र।